नमस्कार मैं अलिश्या और आप देख रहे हैं न्यूज लाइफ 36 गर के राजनात गाउं में मुट भेड साथ नकसली धेर 36 गर के राजनात गाउं में DRD जवानों के साथ मुट भेड में साथ नकसली मारे गए DGP ने बताया कि घटना इस थल से भारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूत बरामत किया गया सुरक्षबलों के जवान नकसलों के खिलाव लगातार ओपरेशन चला रहे हैं जिससे नकसली हमलों में कमी आई है और नकसली हिंसा से प्रभावित जिलों की संक्या घटकर के वे साथ रह गई है 15 राजों में भारी बारिश का अलट मुंबई में जल पढ़ ले कई राजों में एक और जहां बारिश और बार से जन जीवन अस्त वियस हो गया है वही देश के पंधरा राजों में भारी बारिश का अलट जारी कर दिया गया है मुसम विभाग ने ओडिश्या, मध्यपरदिश, गुजरात, गोवा, आदी में भारी बारिश की संभामना जताई है वही मुंबई और आसपास की इलाकों में भारी से भारी बारिश से जर्फरलिये के हालार बन गए है इसके साथ ये दिल्ली NCR में भी बारिश हुई है भाशपा सांसदो के लिए दो दिवस्य अभ्यास वर्ग शुरू, पी एम मोधी देंगे टिप्स भाशपा की लोकसबा और राजे सबा सदस्व के लिए दिल्ली में दो दिवस्य प्रशिक्षन कारे करम अभ्यास वर्ग की शुरूआत हो गई है संसद भवन की लाइबरे में आयोज़त कारे करम में सांसदो को पारिटी की विचार धारा से लेकर संगटन के गुर सिखाए जाएंगे कारे करम के दूसरे दिन यानि कल प्रधारमंदी नरीन दर्मोदी समापन भाशन देंगे इस बार भाशपर की 125 से जादा सांसद पहली बार संसद पहुच गए है वर्ष 2018 से लेकर अब तक जम्मू कश्मीर में तेनात केंगे अर्दसैनिक बलो के सुरक्ष करमियों की संग्या बर का 75,000 हो गई है भारी संख्यों से अतरिक जवानों की तेनाती से राज्चे में कई तरह की चर्चाई हो रही है कहा जा रहा है कि केंदे सरकार राज्जों के लिए कुछ बड़े निर्णे लेने की योजना बना रही है ये भी अफ़ाय है कि सरकार सविधान के अनू 1670 और 35 ए को रद करने वाली है अमरनात यात्रा रोकी एडवाईजरी के बाद कश्मीर से लोटने लगे परियटक आतंकी खत्रे को देखते हुए अमरनात यात्रा रोक दी गई है जम्मू कश्मीर के ग्रहसर चीव ने अमरनात यात्रा और परियटकों को एडवाईज करते हुए तुरन घाटी छोड़ने की सला दी है इसके बाद अमरनात यात्री और परियटक कश्मीर से वापस लोटने लगे है दरसल सुरक्ष बलो को अमर्नाथ याद्रा मार्क पर सर्च उपरेशन के दोरान स्नाईपर राइफल मिली इसके बाद याद्रा रोकने का फैसला किया गया पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के संदे में तीन लोग गिरफ़तार जाच अजन्सियों ने हिसार चावनी छेतरे से पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के संदे में तीन लोगों को गिरफ़तार किया है इनके मुबाइल फॉन से चावनी के अंदर की वीडियो मिली है इनकी पहचान उतर परदेश के शामली निवासी, कालीद और मुजफर नगर निवासी, महताब और रागिप के रूप में हुई है हिसार चावनी में कुछ निर्मान कारिया चल रहा है जिसके लिए ठेकेदार ने बाहर से मजदूर भेजे थे ये तीनों ठेकेदार के जरिया ही मजदूरी करने चावनी में घुसे थे देशवर में अपनी 3D सेवा बन करेगी एटल टेलिकॉम कमपनी भारते एटल ने कहा कि वे पूरे देश में अपनी 3D सेवा को बन कर रही है इसकी शुरुआत कॉलकाता से कर दी गई है कमपनी अग्रेमाई ने 6 सरकेल में 3D नेटवर्क बन करेगी और दिसमबर से मार्च तक पूरे देश में 3D सेवा को बन कर दिया जाएगा अपरेल 2020 से कमपनी 4G स्पेक्टरम पर शिफ्ट हो जाएगी इसके बार 2G स्पेक्टरम को 4G में बदला जाएगा भारत के खिलाव T20 मैच से बाहर हुए अंदर रसेल Western News के विसफोटक ओल राउंडर अंदर रसेल भारत के खिलाव टीन T20 मैचों की सीरीज के पहले 2 मैचों से बाहर हो गए है उनकी जगया जैसन महमद को टीम में शामिल किया गया है सीरीज के पहले 2 मैच अमेरिका में खेले जाने है रसेल को कर्णाडा में खेली जा रही जीटी 20 लीग में कुछ परिशानी हुई थी जिसके बाद उन्होंने चैन सिमीती को सूचित क्या था साहू के नए गाने इन्नी सोनी में नजर आए प्रभास और श्रधा कपूर श्रधा कपूर और प्रभास की फिल्म साहू का नया गाना इन्नी सोनी रिलीज हो गया इस गाने में बहुबली, एक्टर प्रभास और शरधा कपूर की केमिस्ट्री लाजवाम नजर आ रही है इस गाने को गुरू रंधावा और तुलसी कुमार ने अवास दी है इससे पहले में करस ने साइको सैया गाना रिलीस किया था जो काफी पॉपूलर हो गया है फिल्म में नील नितिल मुके, जैकी श्रॉफ, चैकी पार्डे, एवलीन शर्मा भी मुके मुवी का में है आज के लिए बस इतना ही कल फेर हाजी रहूंगे नए कबरों के साथ तब तक देख तेरे सब्सक्राइब करें न्यूज लाइफ